हमारे सामने तीन लोग हैं जो रैली में आवे थे और ठक के तुमासा बैठ गए हैं यह लोग अभी पांच किलोमेटर चल चुके हैं पंद्रे किलोमेटर और चलना है सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा कि यह पूरा मुद्दा कि क्या है और आहम जनता को बताईए कि इतना अक्रोज क्यों है छे सो साल पराणा हमारे गुरुद्दास महाराज का मंदिर है वो जो सब्ता में है है इस्टेम मोधी सरकार इन्होंने कोर्ट से मिल करके सुप्रिम कोर्ट से यह नर्देश दिलवा दिया कि यह पुलिस के मुखैले के लिए चल्गे खाले कर दो एक तम से उन्होंने एक त सरकार है वो अपरकास्ट और दली उसमें भेद्वाब कर रही है जर्वेसर पर अटायक हो रहा बार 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 लोगों को उतरना पड़ रहा है यह तो हो रहा है क्योंकि हम दबले कुछले समासे हैं इसलिए यह हमारे पुरत्यचार कर रहा है अब 600 साल पुराना कोई 6 साल इतना पुराना मंदिर कैसे तो और सकते हैं यह तो ताना साही कर रही है तो बार बार मोदी जो है लाल किला से और संबोधर में जैभीम जैभीम करते रहते हैं आपको लग रहा है कि वो दिखावा है असल असलियत है को दिखावा है वो जैभीम भी बोलते हैं और बोलते है कि अम्बेतियर के सपनों को पूरा भी करेंगे बिल्कुल दिखावा ऐसा है वो ऐसा कोई काम ने कर रहा है जिससे क्यांगे बिल्का हैrire NO का कुछ नुकसान कर रहा है जब से सथ हमारे लिए तो कूछ यह एक तरफ लंदिर का मुद्र चरण रहा है और उनकी आशता है हमारी आशता हास्ता सालएं थालेश कर पभार सब्सक्रानें तो सुप्रीम कोटे में सवरीवाला मंदिर में भी अदेश किये थे, वहां पर क्यों जुनानिया नहीं आज तक महिल आए, क्यों नहीं प्रवेश कर पाई, यह हमारे फाकों पर आते हैं, हमारे आखों पर एक दिन का भी चाम को मोका नहीं देते, बल्डोजर पर वहा देते, वह से भोट लेने के लिए, तो अगले भी बिधान सवाद चुनाव दिल्ली का नहीं वाला है, तो उसमें क्या इसका असर कुछ होगा, बहुत असर होगा सर इसका, अभी आपने 19 तरीक का अंदोलन देखोगा, उसमें बहुत दो लोगों पार्टिवेश किया बढ़ आरो लोग आई है, तब भी कुछ नहीं आए, तो तो टीयार पी चाहिए, सर पैजा चाहिए, बक्तर शार मैं तो यह हमारा मंदर, गुरु रविधास जी का जो मंदर खड़ा, वो 600 साल पुराना मंदर खड़ा, और यह जो मंदर की जमीन है, और मंदर है जमीन में, यह सकं कार सप्रूफ उनको दिया था, और वहां पे मंदर बना था, उस वक्त क्या था, उस टाइम अग्रेज जी आकर चले गए, मुसलमानों ने भी कुरा सासन किया, और अन्य राजों ने भी सासन किया, उस टाइम ना तो डीडिये था, और ना ही सुप्रीम कोर्ट था, लेकिन गुरुदाजी का मंदर वहीं पे था, और डीडिये और सुप्रीम कोर्ट और हमारा देश, इस मंदर के बनने के बाद आजाद हुआ, फिर ये कैसे हो गया, कि ये जमीन डीडिये की है, और सुप्रीम कोर्ट ने ये कैसे आदेश दे दिया, कि ये जमीन डीडिये की है, और इससे हमारे दिलों में बहुत रोश है, मैं सरकार से अपेल करता हूँ कि हमारे गुरु रवदास जी का मंदिर वहीं पर स्तापित दिया जाए और हमें सम्मान दिया जाए आपकी जानकारी बहुत जादा है, मैं आपके बातों से लगा, मुझे याद आरा कि बनारस में एक रवदास मंदिर है, यह चुकर ठीक बगल में, वहां पर गया था एक बार, मोदी जी जब चुनाव के पहले जब वोट लेना था, तो मोदी जी वहां मत्था टेक के आते हैं ठीक है, और जब चुनाव खतम हो गया, तो रविदास जी के मंदिर जो है, दिल्बी में तो आपको क्या लग रहा है कि यह वोट के समय जैभीम और अम्बेदकर की बात, फिर रविदास की बात कबीर की बात करते हैं, और जब वोट खतम हो जाता है, तो उसको तो तोड़ रविदास जी के मंदरों में जाते हैं, और हम दिल्बी को पुरा सम्मान देते हैं, लेकिन जैसे ही चुनाव समाप्त हो जाते हैं, उनकी सरकार बन जाती है, तो ये हम पे उतना ही अत्याचार करते हैं, जितना ये पहले हमारा सम्मान करते हैं चुनाव के वक्त, तो आप ह बना हुऔ है और हम करते हैं यहां पर है और करते हैं कि हमारे दलत भाइय। हर्याना में जो है इनके मंदिर है अब चुनाव आने वाला है और दिल्ली में चुनाव आने वाला है तो आप सब बताएगे जल्दी से कि चुनाव वोट देते से मैं जनता क्या सोचेगी क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था कि पिछली बार हुआ कि एलेक्शन से पहले वह रविदास मंदिर बनारस गए उसके बाद कभीर मंदर भी हो गए और भी कई जगा मत्था टेके अम्बेदकर बावन का उन्हों दिल्ली में धाटन गिया वोट ले लिया इसमार क्या आप लोग फिर पर अगर स्टेंट हो जा तो इस बात को तो दिलित भाई हमारे अपने जहन में रखेंगे कि यह जो सरकार है बीजेपी सरकार है या ने कोई भी सरकार है कि हम पे हमेशा हट्या चारी करती आई अब इन्हें ने को लगा भी आप आप आए मुसलिम से ख़त सिख मुसलीम दली पेखता एक साथन आप आए उसके बाद ने किया कि आए सब्सक्राइब कर दिया उसे बाद है अकेले अकेले कोई दवाओ इनके परत्यचार करों भी यह कभी भी साथ ना पाए ओके तरने बाद सब्सक्राइब झाल